Hello everyone, जैहिंद कैसे हो आप सभी लोग? I hope सब बहुत ही बढ़िया होगे और जो आपका Air Force का exam है, इसमें आप बहुत ही कम समय बच्छा हुआ है, आप सभी को बता है कि आपका exam date or city out हो चुका है, तो एक बार सब लोग फटा-फट comment करो कि आपका जो hometown है, hometown क्या है और आपका exam कह मतलब क्या exam किस city में है, तो इस वीडियो हम देखने वाला कि आपका exam कैसे होगा, एक तरीके से आसान शब्दुन बोलू, तो आपको पूरा इसमें demo मिलने वाला है, कि जो आपका online exam है, किस तरीके से होने वाला है, आपको मैं सब कुछ बताऊंगा, A to Z, ठीक है, XY बोथ है निकि science और 9 science बोथ का बताऊंगा, ठीक यार, तो वीडियो बने रहेना, तो आही हूप आपने ये देख लिया होगा, कि आपको exam किस तरीके से बैठना है, आपको exam hall का जो पूरा महौल पूरा ऐसा ही रहेगा, ठीक यार, ये जो आजियो आपको दिवाल दिखर ये लेकिन ऐसा नहीं होता है, जो आपका center रहेगा, ये दिवाले आपको इतनी उची रहेंगे, दोनों आगे पीछे वाली और बगल वाली, कि आपको बगल में और पीछे और आगे नहीं देखने वाला है, ठीक है, अब चलते हैं, आपको exam कैसे होने वाला है, ठीक है, तो जै ऐसे आप जाओ और computer में, तो आपका screen कुछ ऐसा ही रहेगा, ठीक है, आपका screen या लड़ी ऐसा ही रहेगा, और आपके सामने दो option है, एक आप करेगा hall ticket number, एक आप करेगा email ID, आपको, मतलब आप जाओ यहाँ पहले बैठोगे, तो आपसे थोड़ी दिर बैठने को बोला ज दिक रहा है, hall ticket number आपना, आप सब लोग को मतलब में, फिल कर लो, और सब लोग अपना email ID इसमें डाल दो, ठीक है, जो आपका hall ticket number हुआ, आपके admit card बिल्कुल उपर print होता है, hall ticket number आपका admit card में जाए, आप खुद देख लेना, जब आपका admit card है तो, बिल्कुल उपर print होता ह होगा, तब तब आपका time नहीं कटेगा, आपको full time मिलेगा, ठीक है, बले ही आप, बले ही आप start को पांच में बाद को issue नहीं है, लेकिन एक बात याद रखना, जहां आप से बैठने को बोला जाए, आप वहीं बैठना, वरना आपका computer login नहीं होगा, आपकी hall ticket number से, ठीक है जिसके लिए जो computer alert होता है, आप उसको वहीं बैठना होता है, अगर किसी और computer बैठेगा, तो उसको login नहीं होगा, ठीक है, तो जहां आप से बोलेंगा, आपको वहीं बैठना है, और फिर थोड़ देर बाद आप से बोलें कि आप इसको login कर सकते हो, तो आपको फिर से login कर लेना है, ठीक है, जैसे आप इसे login करोगे, ढूए छोड़ थोड़ा सा, मैं मतलब net slow है, तो यहाँ पर आपकी photo लगी होगी होगी, ठीक है, आपकी photo जो भी अडिमिकार यहाँ लगी होगी, और यहाँ पर आपका नाम लिखा होगा, छेको यह आपका actually access, बोल जाया है, ले आपको बोलेगा you can start exam, लेकिन exam start होने से पहले आपको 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 कम से कम 10 विट सब मिलता है, तो उतने में आपको आराम से सारे instructions को पढ़ लेना है, जो भी इसमें instruction दे रखा है, बिल्कुल आपको इसकी नहीं रहेगा, बिल्कुल आपको exam ऐसे ही होता है, बस अंतर इतना क्या है, ऐसे करके पूरा आपका इसमें सब कुछ दिया होता है, आपका काम क्या है, कैसे क्या है, तो आपको सारे instruction है, ध्यान से पढ़ने के बाद यहां आपको टिक कर देना है, मैंने सारे instruction को पढ़ लिया, मैं उसको पालन करूँगा, उसके बाद आप अपना exam start कर दोग अगर आप science और non science बोट का फिल करोगे, तो आपको physics आएगा, ठीक है, तो आपका जो interface कुछ इस प्रकार होगा, आपका यहाँ पर देखो question number लिखे होंगे, और यहाँ को दर्शाय करेगा, यहाँ आपको शोग करेगा, कि आपने कितने question answer की हैं, और आपने कितने question answer नहीं क कर लेना, मालो by chance अगर आपके computer कुछ हो जाता है, पहली बाद तो आपको कुछ नहीं होगा, लेकिन by chance अगर कुछ हो जाता है, computer मालो बंदी हो जाता है, तो जो आपके session ID है, इसके तुरू आप अपने exam को फिर से बहीं से start कर सकते हो, ठीक है, लेकिन अगर आपने अपने session ID नहीं लिख रखी है, तो आपका exam submit हो जाएगा, या तो आपको फिर से exam start करना पड़ेगा, नहीं तो आपके exam submit हो जाएगा, ठीक है, तो इसको आप note कर लेना, ताकि कोई भी issue ना हो, विल्कुर आप खुद भी बोलने हैं आपसे, कि आप इसको note कर लो, यहाँ पर आपकी 20 minute English के लिए 25 minute मिलता है, अब देखो यहाँ अपर timer कितनी speed चल रहा है, अब देखो मैंने start ही किया है, अब देखो 8 hour minute हो जुगा है, तो यह आपको second में नहीं दिखाता है, यह आपको ऐसे दिखाएगा, जब बाद में आपके 5 minute बचेंगे, तो यह आपका red हो जाएगा, औ और ताकि आप alert रहो कि आपका time जो है, खतम होने वाला, ठीक है, तो यह ऐसे रहेगा, और यह आपके question ऐसे रहेंगे, Navy के exam में क्या होता है, SSC के exam में क्या होता है, screen पर एक बार में एक ही question आता है, लेकिन Air Force का सबसे जो अच्छी बात है को यह होता है, कि इनका जो पूरा question paper होता है, एक ही बार में आपका पूरा question paper आ जाता है, आप इसको जो आपकी बीच में scroll वाली बटन होती है, आप उसे scroll करके एक ही बार में अपना पूरा पेपर देख सकते हो, ठीक है, आप देखिए, जैसे मालेजी आपको कोई question answer करना है, जैसे 20 number question है, इसको आपको answer करन minimum होगा, ठीक है, जिसे मालेजी आपको इसको answer करना है, तो इसका मालेजी आपका option अगर A, सही है, ठीक है, minimum बोल भाए, तो यहाँ पर देखिए, आप इस पर tick कर दोगे, आपका answer देखो टीक हो जाएगा यहां पर दिखुँ आप गरीन हो जाएगा और यहां पर देखुँ आपक यह सही का जो यह निशान Price फार होन लेज़ेगा यहां पर दीका हाएं एंसर्देक और अनसर्ट ट्विन्टीफूर और जैसे मान लेजिए आप इस question पर आयो ठीक है आप आलो इस question पर आये हो और अपको जाए इस question नहीं आ रहा है आपको लगता है कि इसको आप कि यहाँ आपका आईसा हो जाएगा ठीक है और आपका जो question number उत्फो हो जाएगा और यहाँ पर आपको इस quivering कर नहीं करना है आपको सिद्धिया question number एक पर तो आप एक पर click करोगे देखो आप question number एक आगया ठीक है अब मालो आपको इसमे question number आपने इसमें आपका d लगा दिया है और आपको इसको answer को clear करना है मतलब कि आपको submit करना है लेकिन जो इसका answer है आप sure नहीं हो और आपको आपको clear करना है तो आप clear answer पर टिक कर दोगे आपका answer clear हो जाएगा और यहाँ पर देखो आपको clear हो जाएगा ठीक है अब जैसे मालो आपने जो marker रखके यह देखो आपको blue show होगा ठीक है answer आपको green show होगा और unanswer आपको रट टाइप में show होगा अब मालो आपको इस पर जाना आपने इस पर क्लिक किया अब इसको आपने जो भी इसका answer आपने इसका answer कर दिया ठीक है जो भी BCD हो answer करके आप इसको चाओ तो unmark कर दो और अगर यह mark फिर रहता है तब इसमें कोई issue नहीं है ठीक है आप चाहिए इसे mark ही रहने दो mark करेगा तब भी आपको कोई issue नहीं है अनमारा को तब भी कोई issue नहीं है ठीक है तो ऐसे करके आपको अपने पूरे 25 question solve कर डालने है आपको submit नहीं करना है वैसे यहाँ पर देखो submit option होता है ठीक है यहाँ पर यह आपको देता भी है कि don't press submit question paper section button till you have completed the section ठीक है तो देखो आपको section कुछ से submit नहीं करना है वैसे तो लेकिन आप चाहो तो submit कर सकतो यहाँ से यह option रहता है exam में लेकिन 20 minute होने की बाद जो आपका section है automatically submit हो जाएगा तो आपको इसमें कुछ नहीं करना है अब जैसा कि मैंने बोला है मैं xy both का बता हूँगा तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं मैं इसमें submit करता हूँ ठीक है देखी मैंने इसे अपना submit कर दिया है ठीक है तो आप submit मत करना कुछ से इसके बाद जैसे आपका section submit हो जाएगा आपके सामने कुछ ऐसा interface आएगा ठीक है और यहाँ पर आपका देखो शोग को है कि आपने कितने question answer नहीं की है और यहाँ पर शोग रहा है कि आपने कितने question mark पर रिव्ली छोड़ दीदे ठीक है उसके बाद आपको 2-3 मिनट वेट करना पड़ेगा और फिर आपके स्क्रीन पर आटोमेटिकली एक अलर्ट नोटिफिकेशन आ जाए कि आप अपना जो एक्जाम में स्टार्ट कर सकते हो और वहाँ से भी अनॉंस किया जाए कि आप जो अपना एक्जाम स्टार्ट हो जाएगा ठीक है अब आपने जो 25 नमबर तो क्वेशन कर लिए थे सो यहाँ से आपका 26 नमबर क्वेशन स्टार्ट हो जाएगा अब इसमें भी आपको सेम चीजे वही रहेगी आपको कुछ सम्मिट नहीं करना है लेकिन आप चाहो तो कुछ सम्मिट कर सकते हो लेकिंग उससे कोई मतलब बचेगा नहीं आप मालो कुईशन को आप मालो भी वी 20 मिट बचा है आपने इसको सम्मिट कर देखे 10 मिट में तो जो आपका time 10 minute है, ऐसा कुछ नहीं है, आपको पूरा 10 minute wait करना ही पड़ेगा, जब सबका complete हो जाएगा, उसके बाद ही आपका start होगा, ठीक है, तो पहले submit करने से कोई मतलब नहीं है, आपको आराम से करना है, पूरा आपको लेना 20 minute, ठीक है, तो मैं इसे फिर submit करना हूँ, ताकि आपको मैं आगे दिखा सागू, क्या रहता है, आगे ठीक है, आपको लेगे submit खुछ से नहीं करना है, आपका automatically submit हो जाएगा, submit करने के बाद यहाँ पर देखो फिर आपका submit करना पड़ेगा, आपको फिर 2-3 minute वेट करना पड़ेगा, ठीक है, उसके बाद आपके skin फिर से एक alert आएगा, कि आपका जो section है, स्टार्ट हो सकते हैं, आप स्टार्ट कर सकते हो, और यहाँ पर आपका जो start का option है, शो हो जाएगा, आपको फिरसे स्टार्ट करना पड़ेगा, और जो आपका English का section होगा, वो start हो जाएगा, ठीक यार, तो यहाँ पर आपको physics, math के बाद आपका English start हो जाएगा, question में 51 से क्यों, आप सभी को बता है, आपने 50 question solve कर ली है, और यह आपका 51 से start हो जाएगा, ठीक है, तो आपका जो passage access होगा, और passage के नीचे आप question रहेगा, फिर आपका शोगा passage, मतलब कि जो आपका passage रहता है, पैसेच के साथ में question रहता है, ऐसा नहीं कि आपका पैसेच के यहाँ ली कर रहेगा, question आपको सब कुछ मिल जाएगा, ठीक यार, तो easily आप इसको सब कुछ पढ़के solve कर सकते हो, इसमें कोई बड़ी बात नहीं, कोई भी issue नहीं है, ठीक यार, लेकिन बस ध्यान रखना है, आपको बहुत ही carefully solve करना है, ताकि आपको जो कोई question गलत नहों, ठीक यार, तो 70 तक question आपके यहाँ से हो जाएंगी, और यहाँ पर जो कि वाल एक्स वाले रहेंगी, उनका काम खतम होता है, अब यहाँ से काम स्टार्ट हो, मतलब हो चुका है वाई बालों, ठीक है, जो भी वाई बाले हैं, उनने भी जो अपना paper है, यहाँ से बहुत ही carefully देना है, ठीक है, जो इसका number है, आपके वाई में जुनने बाला है, बाकी कौन fail, कौन pass होगा, इसका डाउट है, मैं अलड़ी clear कर चुगा हूँ, वीडियो अलड़ी upload है, ठीक है, एक बात ध्यान देना आप, यह जो आपको मैं दिखा रहा हूँ, यह समझ लोगा, आपको real exam का, मैं आपको feel दे रहा हूँ, ठीक है, real exam आपका same to same, ऐसे ही होता है, उसके बाद देखो, मैं फि आनि कि जो science वाल है, मतलब paper हो चुका है, अब सिर्फ बचता है रागा, जो कि सिर्फ important है, non science वालों के लिए, ठीक है, तो अपको आप फिर से अपना start करना है, रागा वाल सेक्षन, जैसे आपका यह तीनों हतम हो जाएगा, मैंने start कर दिया है, ठीक यार, और यह आपकी त सिर्फिकल सोसाइटी, ठीक है, जो आपका फैना सिर्फिकल सेक्षन रागा वाल है, आपको 25 मिलने वाल है, सब कुछ आपका सेम रहे, कुछ भी यहां पर अलग नहीं रहेगा, ना आपकी शिशान आईडी, ना आपका नाम, हॉल, टिकर नंबर, कुछ भी, बस यहां पर आ 25 मिलने रहेगा, ठीक है, 71 से लेकर 100 तक आप रहेगा रागा, आपको वाल 98 जाना, आप 98 पे क्लिक किया, आप देको डिर्टल यहां पहुच जाओगे, आपका देको इमेज वाला कुशन ऐसे रहेगा, ठीक है, मतलब कि कहीं भी आपको इश्यों नहीं रहने वाला है, और फाइनली, पूरा पेपर सॉल्व करने के बाद, आपको यहां पर, चाहो तो आप तो सम्मिट करो, नहीं तो आप 25 इन से सॉल्व करो, 25 नेट के बाद, आपका जो पेपर वो सम्मिट हो जाएगा, ठीक है, तो मैं यह सो सम्मिट कर रहा हूं, ताकि आपको दिखा सकूँ, क यार, जो आपका पेपर है, सम्मिट हो जाएगा, ठीक, जो मेरा चारो शेक्षन है, फिजिक्स, मैट्स, इंग्लिस, रागा सम्मिट हो चुका है, और यहां पर देखो, शो कर रहा है, मैंने रागा में कितने एंसर की, कितने एंसर नहीं की है, कितने माट्स रिप्यू है, अब काफी लोग कन्फ्यूज हो कि यहां पर मतलब फुल क्यों शो हो रहा है, यहां पर फुल असल में इसले शो हो रहा है, कि यह डेमो टिस्टरीक है, इसलिए आप ऐसा शो होता है, बाकि एक्जाम में आप जितने कुश्शन करोगे, आपके यहां पर सिर्फ उतना ही शो नहीं होता है, जो center वाले होते हैं, वो कुछ submit कर देते हैं, लेकिन आपका कुछ submit कर देना, खुछ से इसको submit करना पड़ेगा, तो मैं इसको submit कर रहा हूं, और मैंने देखो submit कर दिया है, और आपका देखो जो screen फिर से ऐसे आ चुका है, अब जो अगला बंद आएगा, जिसक के सामने फिर से ऐसे screen आएगा, और उसको फिर से जो सारा step से, उससे follow करना है, तो I hope आपको पूरा demo मिल चुका होगा, कि आपको exam कैसे होता है, आपको कैसे क्या करना है, ठीक है, कोई doubt हो, तो आप comment कर सकते हो, या आपको मुझी contact करना है, तो instagram का link description में है, आप instagram पर जा सकत आपको जा एपको जाएगाँ आपको जाएगाँ एज मुझी करना है, तो है।